हमारे देश में कई ऐसे महापुरुष हुए हैं जिनके जीवन और विचार से कोई भी व्यक्ति बहुत कुछ सीख सकता है। उनके विचार ऐसे हैं कि निराश व्यक्ति भी अगर उसे सुने या पढ़े तो उसे जीवन जीने का एक नया मकसद मिल सकता है। इन्हीं में से एक है स्वामी विवेकानंद। उनका जन्म 12 जनवरी अठारह को हुआ था। पहले जानिए उनके बारे में ये खास बातें। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मठ, रामकृष्ण मिशन और वेदांत सोसाइटी की नींव रखी। अठारह में अमेरिका के शिकागो में हुए विश्व धार्मिक सम्मेलन में उन्होंने भारत और हिंदुत्व का प्रतिनिधित्व किया था। हिंदुत्व को लेकर उन्होंने जो व्याख्या दुनिया के सामने रखी, उसकी वजह से इस धर्म को लेकर काफ़ी आकर्षण बढ़ा। भारत में उनके जन्मदिन को युवा दिवस के तौर पर मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद भारत में हिंदुत्व के पुनरुद्धार और राष्ट्रीयता की भावना जागृत करने के लिए जाने जाते हैं। अब जानिए स्वामी विवेकानंद के ऐसे अनमोल विचार जो आपके जीवन की दिशा बदल सकते हैं। पहला विचार, पढ़ने के लिए ज़रूरी है एकाग्रता। एकाग्रता के लिए ज़रूरी है ध्यान। ध्यान से ही हम इंद्रियों पर संयम रखकर एकाग्रता प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा विचार, ज्ञान स्वयं में वर्तमान है, मनुष्य केवल उसका आविष्कार करता है। तीसरा विचार, उठो और जागो, तब तक रुको नहीं जब तक कि तुम अपना लक्ष्य प्राप्त नहीं कर लेते। चौथा विचार, जब तक जीना तब तक सीखना, अनुभव ही जगत में सर्वश्रेष्ठ शिक्षक है। पांचवा विचार, पवित्रता, धैर्य और उद्यम, ये तीनों गुण मैं एक साथ चाहता हूँ। छठा विचार, लोग तुम्हारी स्तुति करें या निंदा, लक्ष्य तुम्हारे ऊपर कृपालु हो या न हो, तुम्हारा देहांत आज हो या युग में, तुम न्याय पथ से कभी भी भ्रष्ट न हो। सातवां विचार, जिस समय जिस काम के लिए प्रतिज्ञा करो, ठीक उसी समय पर उसे करना ही चाहिए, नहीं तो लोगों का विश्वास उठ जाता है। आठवां विचार, जब तक आप खुद पे विश्वास नहीं करते तब तक भगवान पे विश्वास नहीं कर सकते। नौवां विचार, एक समय में एक काम करो और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा उसमें डाल दो और बाकी सब कुछ भूल जाओ। दसवां विचार, जितना बड़ा संघर्ष होगा जीत उतनी ही शानदार होगी। तो दोस्तों, ये है स्वामी विवेकानंद के दस ऐसे विचार जिन्हें अपनाने पर आप हर काम में सफल हो सकते हैं और अपने निर्धारित लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो कृपया इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।